वेलकम to Marvel future fight in India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो इम्पोर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो में MFF survey आने वाला है। इसमें गूगल अकाउंट का लगेगा, आपका गूगल अकाउंट वो चाहिए एंड वो लॉगिन करके यहाँ पर आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपना गेम आईडी का नेम डालना है। दूसरा दूसरा क्वेश्चन में सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद समझ लो आपका जो अकाउंट है वो आपको क्रेडिट में लिखना है या फिर आपको सीक्रेट रखना है, प्राइवेट रखना है, मतलब आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करनी है, आपका आपको जीमेल शेयर नहीं करना है। तो यहाँ पर अनोनिमस वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया है कि आप कितने सालों से गेम खेलते हो। मैं नौ साल से गेम खेल रहा हूँ तो सेवन प्लस मैं डालूंगा। उसके बाद यहाँ पर मैं what is your V I P level, मेरे वी I P level seven है, यहाँ पर मैं सेवन पाँच और दस के बीच में डालूंगा। अगर आपकी कम है तो आप कम डालो। पाँचवा क्वेश्चन, पाँचवा क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि वर्ल्ड बॉस लेजेंड आप लोग कितना, कैसे, क्यों और किस तरह खेलते हो, किस फीलिंग के साथ, किस रीज़न के साथ, वो यहाँ पर आपको चूज़ करना है। मैं वर्ल्ड बॉस लेजेंड पसंद ही नहीं करता और अगर खेला भी तो लेवल वन से लेकर लेवल नाइन तक जाता हूँ और कभी कभार अगर हाई स्टेज खेलने का मन कर गया तो ट्वेंटी नाइन तक मेरा मैक्सिमम हो चुका है, उसके ऊपर मैं गया नहीं हूँ। मेरे को पसंद ही नहीं है क्योंकि सिटी भी मिलता नहीं है तो पसंद नहीं है, सीधी बात, नो बकवास। बाकी फिर अपना अपने हिसाब से ऑप्शन डाल सकते हो। पेड प्री, पेड प्रीमियम कैरेक्टर भी डाल रखे हैं वर्ल्ड बॉस लेजेंड में रिक्वायरमेंट में अनलॉक करने के लिए। मॉर्बियस का कैरेक्टर, स्पाइडर वुमन का कैरेक्टर, मकारी का कैरेक्टर, उसके बाद में इन लोगों ने और भी कई सारे कैरेक्टर डाल रखे हैं जिनको अवेकन भी करना पड़ता है इन लोगों ने, और कई सारे कैरेक्टर डाल रखे हैं। गौर में, world boss legend, infinity Ultron में, नल मेफिस्टो में भी डाल रखे हैं, काफ़ी सारे कैरेक्टर डाल रखे हैं, तो उसके वजह से आगे बढ़ने में प्रॉब्लम होती है, वो हटाना चाहिए। वर्ल्ड बॉस लेजेंड आप पसंद करते हो नहीं करते हो, यहाँ पर आपको लिखना है, बिल्कुल पसंद नहीं करता, I don't like it. Seventh question, seventh question में आपको एबीएक्स एबीएल के बारे में लिखना है कि आपको पसंद है नहीं है, आप कितना खेलते हो, कैसे खेलते हो और किस फीलिंग के साथ में, किस रीज़न के साथ में खेलते हो, यहाँ पर आपको लिखना है। मैं आ, मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मैं रेगुलर बेसिस पे नहीं खेलता और रेगुलर बेसिस पे तभी खेलता हूँ जब मेरे को चैलेंजेस कंप्लीट करने हो। तो यहाँ पर मैं, मैं जो चूज़ करूँगा मैं, मैं कैजुअल अलायंस में चूज़ करूँगा। I am not care about improving my score, मेरे को स्कोर से कोई मतलब नहीं है, मेरे का चाहे पाँच मिलियन हो, छः मिलियन हो, सात मिलियन हो या आठ मिलियन हो, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि रिवॉर्ड तो ये लोग वैसा ही देने वाले हैं जितना चौदह मिलियन करने के बाद में देने वाले हैं। घटिया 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 रिवॉर्ड देते हैं, इसलिए मेरे को स्कोर से कोई मतलब नहीं है, बस चैलेंजेस कंप्लीट होने चाहिए, मटेरियल मिलना चाहिए, बस बात ख़त्म। आगे आठवां आठवां क्वेश्चन में हम लोग एबीएक्स एबीएल के बारे में आपको क्या लगता है, पसंद करते हो नहीं करते हो, आप लिख सकते हो। मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, डिसलाइक, क्योंकि रिवॉर्ड ही बेकार है तो मेरे को पसंद नहीं आता। उसके बाद में which Statement paste describe how seriously you play giant boss raid. GBR आप कैसे खेलते हो, किस फीलिंग के साथ खेलते हो, किस रीज़न के साथ खेलते हो, कितना खेलते हो, यहाँ पर आपको लिखना है। तो जीबीआर अगर आप कभी कभार खेलते हो समटाइम्स, और कभी कभार आपका मिस भी हो जाता है, तो आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हो जिसमें आप डेढ़ सौ मटीरियल ले लेते हो, उसके बाद में आप अगर भूल भी गए तो फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद में दूसरा यहाँ पर मैं एक ऑप्शन दे रखा है, जीबीआर कभी कभार याद आ गया तो ही खेलता हूँ, ये वाला ऑप्शन। तो ये वाला ऑप्शन मैं चूज़ करूँगा क्योंकि मेरे को जब याद रहता है तभी मैं खेलता हूँ, नहीं तो मैं छोड़ देता हूँ। टीयर फोर तो वैसे भी अच्छा आ नहीं रहे, तो जीबीआर करके करूँगा क्या मैं, और चार्ट थोड़ी डालना है फ्लैट का। जब ज़रूरत पड़ेगी तब खेलो, जब ज़रूरत नहीं है only. GBR sometime invite में आ, कोई अगर आपको जी बी आर के लिए इनवाइट कर रहा हो तभी आप खेलते हो, तो यहाँ पर वो ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। और अगर आप जी बी आर खेलते ही नहीं हो तो आप नीचे का ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। मेरे को नहीं लगता कोई जी बी आर वन टाइम भी एटलीस्ट तो सब लोग खेलते होंगे, वन या टू टाइम्स, उसके ज़्यादा तो गारंटी नहीं है, बट कम से कम दो या तीन बार तो खेलते ही होंगे मटीरियल की फार्मिंग के लिए। आगे उसके बाद what is your opinion giant boss raid. Giant boss raid आप पसंद करते हो नहीं करते हो, या आपको नहीं पसंद? तो मेरे को जायंट बॉस रेड पसंद नहीं है क्योंकि इसमें से सी टी पी नहीं निकलता, इसलिए मैं इसको डिसलाइक दूंगा। और आज तक जी बी आर से मेरे को एक भी सी टी पी निकला नहीं है, नहीं है, एक भी नहीं निकला। आर को छः सी टी पी रेज मिल चुके हैं जी बी आर से, तो वो तो इसको पक्का लव it करेगा और लाइक it भी करेगा। लव it और लाइक it में से दो में से एक ही ऑप्शन चूज़ करेगा, लेकिन करेगा ज़रूर, वो लव it he choose करेगा। आर के आर के की बात कर रहा हूँ मैं, छः सी टी पी निकाल चुका है वो रेज, उसने जितने भी मेरे को स्क्रीनशॉट दिखाया, मेरे को जितना याद है उतना बता रहा हूँ। छः सी टी पी तो पक्का निकाल के लेके गया है रेज, जी बी आर से निकाला उसने, पर मेरे को अभी तक एक भी नहीं मिला, तो मैं तो इसको पसंद नहीं करने वाला ना,
असंभव असंभव।
I don't like it. मेरे को मिला रहता तो मैं बात अलग करती, बात अलग करता। आगे चलते, पीवीई गेम मोड के अंदर में world boss legend, world boss ultimate और उसके अंदर में G B R, A B X, A B L के अंदर में आप लोग क्या चेंजेस करना चाहते हो उसके बारे में यहाँ पर लिखना है। मैं मैं क्या लिखा हूँ मैंने बताता हूँ, ठीक है। तो इसके अंदर में लिखना लिखना क्या है कि आपको पीवीई गेम के अंदर में क्या क्या इंप्रूवमेंट करवाना है। तो मेरे को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लगता है कि इसका रिवॉर्ड्स है। इसके रिवॉर्ड के अंदर में क्रिस्टल मिलना चाहिए, अलायंस बैटल एक्सट्रीम से लेजेंड्स, अलायंस बैटल लेजेंड से और अलायंस बैटल एक्सट्रीम से निकलना चाहिए। प्लस वर्ल्ड बॉस लेजेंड के अंदर में से जीबीआर जो जीबीआर में और, और ये जो वर्ल्ड बॉस लेजेंड में सीटीपी रिफोर्ज वाले जो सीटीपी है वो उसके ड्रॉप रेट बिल्कुल ख़राब है, तो वो उसके अंदर से ड्रॉप रेट अच्छा होना चाहिए। और बाकी के यहाँ पर मैं बाकी की चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी हुई है अदर इंप्रूवमेंट के लिए, तो यहाँ पर वो आप लिख सकते हो। बाकी आप वर्ल्ड बॉस लेजेंड से रिलेटेड आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो जो भी आपको इंप्रूवमेंट करवाने हो वो।
ड्रॉप रेट अच्छे करने हो और अदर वो जो प्रीमियम कॉमिक कार्ड और बूटी बॉक्स का जो ड्रॉप रेट है उसको आप फिक्स करवा सकते हो। टाइटम बुक और बुक ऑफ विशंति और tier four material world boss legend के अंदर में ऐड करवाने की रिक्वेस्ट भी आप डाल सकते हो, यहाँ पर आप लिख सकते हो। तो आपको डालना है, ओके, आप डालना, पक्का डालना, मैंने नहीं लिखा लेकिन आप लोग को डालना है। ओके, टैलन बैटल, टैलन बैटल का आप कितना सीरियसली लेके खेलते हो, टैलन बैटल को आप सीरियसली खेलते हो नहीं खेलते हो, यहाँ पर आपको चूज़ करना है, और कितना खेलते हो वो भी आपको लिखना है। मैं प्लेटिनम वायरेनियम के बीच में रहता हूँ और सम टाइम एफर्ट डालता हूँ, ज़्यादा एफर्ट नहीं डालता। यहाँ पर मैंने वो ऑप्शन चूज़ कर रखा है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन, टैलन बैटल आपको पसंद है नहीं है? एक्चुअली मेरे को ठीक लगता है बट ज़्यादा भी नहीं, क्योंकि उसके अंदर में अभी जेंगरे, एडम वॉरलॉक, वोल्वरिन ये तीन कैरेक्टर चल रहे हैं, ज़्यादा कैरेक्टर चलते नहीं है, तो थोड़ा बहुत अभी डिसलाइक करता हूँ। तो आ, अगला क्वेश्चन, चौदहवा क्वेश्चन, चौदह क्वेश्चन के अंदर में आपको लिखना है कि अदर बैटल वर्ल्ड आप किस रीज़न के साथ में सीरियसली होकर खेलते हो नहीं खेलते हो, और एफर्ट डालते हो नहीं डालते हो, वो आपको लिखना है। तो इसमें प्लेटिनम लीग में हूँ और invest some time effort in other battle world, ज़्यादा तो मैं नहीं डालता, वायरेनियम लीग में भी हूँ पर एफर्ट नहीं डालता, बस पाँच बार खेलता हूँ डेली का, उससे ज़्यादा खेलना इम्पॉसिबल है मेरे लिए। इतना खेल के भी क्या मिलने वाला है, कुछ नहीं, तो बेकार की बात है। What is your opinion other battle world? Other battle world मेरे को ठीक लगता है, बट उसके जो रिवॉर्ड्स है, रिवॉर्ड्स को लेके इम्प्रूवमेंट कुछ कुछ होने चाहिए। एंड uh, बाकी तो मेरे को कुछ खास पसंद नहीं है। चालीस हज़ार टोकन मिलता है सिटी पीचेस के लिए तो ठीक है, बाकी तो ऐसा कुछ खास इंप्रूवमेंट उसके अंदर लगता नहीं है कि मतलब चल रहा है, चलने दो। उसके बाद में statement, describe your seriously alliance conquest. Alliance conquest मैं बिल्कुल भी नहीं खेलता तो यहाँ पर मैं ना डाल दूंगा। उसके बाद में अलायंस कॉन्क्वेस्ट के मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं ना डाल दूंगा। उसके बाद में what you changes PVP game mode, PVP game mode के अंदर में आप क्या चेंजेस करवाना चाहते हो टनल बैटल के अंदर में, अदर बैटल वर्ल्ड और अलायंस कॉन्क्वेस्ट के अंदर में क्या चेंजेस करवाना चाहते हो, यहाँ पर आप वो लिख सकते हो। लाइक मेरे को ये भी चेंजेस करवाने हैं, क्रिस्टल इंक्रीज करो और कुछ इसके अंदर में इंप्रूवमेंट करवाने हैं, तो यहाँ पर मैं वो लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने वो लिख दिया। और बाकी के कुछ आईसोट वगैरह के फुल्ली मास्टरी आईसोट की क्वांटिटी वगैरह मेरे को चाहिए थी, तो यहाँ पर वो मैं डाल देता हूँ, बाकी का फिर आप लोग अपने हिसाब से लिख सकते हो, ठीक है। Statement based describe how you seriously play Shadowland. Shadowland आप खेलते हो नहीं खेलते हो, सीरियसली खेलते हो नहीं खेलते हो, कितने स्टेजेस तक खेलते हो, यहाँ पर आप वो चाहो तो लिख सकते हो, चाहो तो यहाँ पे आप ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। तो मैं थर्टी फाइव के ऊपर नहीं जाता हूँ, खेलता भी नहीं हूँ, एटलीस्ट मैं यहाँ पर पता है क्या मैं खेलता भी नहीं हूँ, पर कभी कभार रिवॉर्ड के लिए बायोमेट्रिक्स के लिए खेल लेता हूँ कभी कभार। अभी तो मैं चार से छः महीना हो चुका है, छः सात महीने मैं ज़्यादा खेला ही नहीं हूँ। थर्टी फाइव के ऊपर तो नहीं जाता, नॉर्मली, क्योंकि उतना टाइम ही नहीं रहता ना कि थर्टी फाइव लेवल दो तीन घंटा पाँच घंटा आप बैठ के खेलो। उससे अच्छा कि अब दूसरा कोई काम कर लो, कोई पढ़ाई की कोई चीज़ कर लो, इतना टाइम तो नहीं है भाई मेरे पास। और वन टाइम रिवॉर्ड दे रखा है इन लोगों ने, फर्स्ट टाइम क्लियर का रिवॉर्ड, दोबारा मंथली रिसेट या तीन महीने में या छः महीने में एक बार रिसेट या ईयरली रिसेट भी नहीं है, तो उस रीज़न की वजह से खेलने का भी मन नहीं होता। रिसेट लगाना चाहिए, सारे के सारे रिवॉर्ड जो है वो रिसेट हो जाएंगे और आप फिर से वापस अगेन रिवॉर्ड कलेक्ट कर सकते हो छः महीने बाद या जो भी है एक साल बाद। तो कम से कम प्लेयर उतना अटेंशन दे के खेलेंगे तो सही। वो अपने अपने प्लेयर के हिसाब से रिसेट लगा सकते हैं, मतलब जिस प्लेयर को जब खेलना है, मान लो कि ब्लैक फ्राइडे सेल की तरफ आ गया, या मान लो कि अप्रैल मंथ में प्लेयर्स आते हैं सबसे ज़्यादा फिफ्टी परसेंट यूनिफॉर्म सेल के साथ में एनिवर्सरी के टाइम पे, तो एनिवर्सरी के टाइम पे अगर रिसेट मार देते हैं तो एनिवर्सरी के टाइम पे सबसे ज़्यादा प्लेयर्स खेल सकते हैं गेम को, शैडोलैंड को। तो है कुछ कुछ चीज़ें जो ठीक हो सकती है बहुत सारा। तो यहाँ पर शैडोलैंड के रिवॉर्ड को मैं सोचूंगा कि सी टी पी सिलेक्टर भी मिल जाता है, प्रीमियम कॉमिक कार्ड भी मिल जाता है, mega tier two ticket, uniform ticket, rank up ticket, काफ़ी सारे ticket, uniform E X P chip, काफ़ी सारा मटीरियल मिल जाता है। तो मैं मेरे को ठीक लगता है शैडोलैंड, बट थोड़ा सा इंप्रूवमेंट चाहिए। <clears throat> Question number twenty one, question number twenty one के अंदर लिखना है कि शैडोलैंड आप एंजॉय करते हो नहीं करते हो, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो। मेरे को इनफ नहीं लगता है, थोड़ा बहुत उसको करना चाहिए इंप्रूवमेंट। थोड़ा सा वो आ, बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा स्टेजेस हो चुके हैं, थोड़े स्टेजेस कम करने चाहिए। इतना क्या मतलब बना के, कुछ स्टेजेस के अंदर में रिवॉर्ड नहीं है तो उसके अंदर रिवॉर्ड भर भर के ठूस लो अच्छे से, बढ़िया एक नंबर, और रिसेट मारो उसको, मंथली का या ईयरली या सिक्स मंथ का जो भी है what ever. बाईसवा क्वेश्चन, बाईसवा क्वेश्चन के अंदर में आपको यहाँ पर मैं आ, क्या लिखा है इसके अंदर में, MFF के अंदर में आप क्या क्या चीज़ें आप प्ले करते हो, डिमेंशन ड्रिफ्ट या स्टोरी मोड अगर आप प्ले करते हो नहीं करते हो, यहाँ पर आप लिख सकते हो। मैं आ, इसमें से एक चीज़ चूज़ करना चाहूँगा, मैं डिमेंशन ड्रिफ्ट ही खेलता हूँ, स्टोरी मोड बिल्कुल पसंद नहीं है और बाकी के जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं मिलती। एंड सी टी पी तो बिल्कुल भी नहीं मिलता, प्रीमियम कॉमिक कार्ड वो भी उसका ड्रॉप रेट बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, टाइप एनहांसमेंट टिकट रखी हुई है उसके अंदर में, और एनहांसमेंट टाइप एनहांसमेंट वाली तो वो भी कुछ ढंग की दे नहीं रखी हुई है। तो मैं इस चीज़ से रिवॉर्ड से बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ, तो मैं यहाँ पर मैं सीधा बोल देता हूँ मैं स्टोरी मोड बिल्कुल नहीं खेलता। उसके बाद स्टोरी मोड और डिमेंशन ड्रिफ्ट के बारे में आपका क्या ओपिनियन है? एक मैं पसंद करता हूँ डिमेंशन ड्रिफ्ट, पसंद मतलब ठीक है बोलने के लिए, बाकी तो कुछ खास है नहीं। उसके बाद चेंजेस ऑफ स्टोरी मोड और डिमेंशन ड्रिफ्ट you would, मतलब आपको क्या चेंजेस करवाने हैं, तो मेरे को जो लगता था इंप्रूवमेंट मैंने वो डाल दिया। यहाँ पर मैं स्टोरी मोड में डिस्पैच मिशन यहाँ पर मैं हटाना चाहूँगा। डिस्पैच मिशन के बारे में इन लोगों ने डाला नहीं है, डिस्पैच मिशन के बारे में अगर लिखते ना तो मैं पक्का यहाँ पर डालता, और इसके अंदर मैं डाल भी दो आप लोग मेरी तरफ से डाल देना, ठीक है। डिस्पैच मिशन हटाने को बोल दो, अगर डिस्पैच मिशन से अच्छे रिवॉर्ड नहीं आते तो सीधा हटाने को बोल दो। फालतू में गेम का साइज़ बढ़ रहा है, जीबी बढ़ रहा है, साइज़ बढ़ रहा है, गेम क्रैश हो रहा है और गेम के अंदर में काफ़ी सारे बग और ग्लिचेस आ रहे हैं।
स्टेजेस के वजह से, तो हटा देना चाहिए। और गेम के अंदर से कुछ और स्टेजेस भी हटा देना चाहिए, जैसे वो टीम अप कलेक्शन फालतू है, उसके बाद में और यूनिफॉर्म कलेक्शन और बाकी के जो कुछ अर्चू वाले आइटम थे, शील्ड अर्चू, वो हटा देना चाहिए, उसका कोई मतलब नहीं बनता और मैं पसंद भी नहीं कर रहा हूँ वो चीज़ें, कोई मतलब भी नहीं है, उल्टा वो गेम को और कंफ्यूजिंग बना रही है, टाइम कंज्यूम बना रही है और बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, प्रॉब्लम्स हो रही है मटीरियल फार्म करने में और स्टेजेस क्लियर करने में। अननेसेसरी गेम का साइज़ बढ़ा के कोई मतलब नहीं है, तो उसको रिमूव कर देना चाहिए। आराम आगे यहाँ पर मैं पच्चीसवें जो क्वेश्चन है, पच्चीसवें क्वेश्चन के अंदर में क्वालिटी कैरेक्टर्स के बारे में आपको पूछा गया है कि मतलब क्वालिटी और क्वांटिटी में से आप क्या चूज़ कर चूज़ करना चाहोगे, मतलब इम्प्रूवमेंट इम्प्रूवमेंट आप क्या करना चाहते हो। तो इसके अंदर मैं मैं अनहैप्पी विद क्वालिटी और क्वांटिटी में लिखना चाहूँगा ना, क्वालिटी ठीक से रखी गई है, कुछ कैरेक्टर ऐड नहीं कर रहे, नए कैरेक्टर ऐड नहीं कर रहे, बहुत सारे अपडेट आके गए, मून नाइट का वो कैरेक्टर थी फीमेल कैरेक्टर, उसको ऐड नहीं किया, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो ऐड करनी चाहिए थी नहीं किया, तो वो चीज़ को लेके यहाँ पर बहुत कुछ लिख सकता हूँ मैं, आप लोग लिखो। मेरे को जो लगता था यहाँ पर मैंने लिख दिया, बाकी आप अपने हिसाब से लिख सकते हो। ट्वेंटी सेवन जय Hanuman. Resources are you currently, ऐसा ऐसा ये, ये है सेक्शन है, क्या लिखना है कि आपके पास में कौन सा मटेरियल सबसे ज़्यादा एक्स्ट्रा है। यहाँ पर टी एल टू जो मटेरियल है एक्समैन का म्यूटेंट का, वो सबसे ज़्यादा मेरे को यहाँ पर लगता है कि बहुत ज़्यादा हो चुका है, चूज़ करूँगा मैं, बाकी का चीज़ मैं यहाँ पे चूज़ नहीं करूँगा। उसके बाद में आप नीचे आप यहाँ पे आप लिख सकते हो, लिख सकते हो, आपको जो भी लिखना है लिख सकते हो। फेवरेट चीज़, उसके बाद में आपको कौन सी चीज़ बहुत कम फेवरेट लगती है यहाँ पर आप वो लिख सकते हो। उसके बाद में आ, आपको अगर चेंजेस करवाने हैं आप क्या लिखोगे, मैं तो मैंने तो सीधा तो लिख दिया 200 Crystals Per Day चाहिए मेरे को, और क्यों चाहिए, किस लिए चाहिए, एक हज़ार सात सौ पचास की यूनिफॉर्म वगैरह वगैरह वो सब नहीं चाहिए, और वो सब का यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन लिख सकते हो। थर्टीवा क्वेश्चन, आप MFF कम्युनिटी और जो MFF डेवलपर है उसके साथ में कन्वर्सेशन आप कैसा है, मतलब आपका डेवलपर कैसा है, यहाँ पर आप लिख सकते हो। ट्रांसलेट, खुश हो नहीं हो वो आप लिख सकते हो। बहुत ही घटिया लगता है मेरे को और बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ मैं। आप एशिया का बिलोंग कर सकते हो कि आप लोग इंडिया से है तो मैं इंडिया से डालूंगा, बाकी लोग कोई अदर कंट्री से है तो वह अदर कंट्री चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में आ, आप लोग कौन सा डिवाइस से खेलते हो गेम, तो मैं मोबाइल और डेस्कटॉप दोनों से डालूंगा क्योंकि मेरे पास में दोनों है और दोनों से मैं खेलता हूँ। बाकी आपकी मर्जी, आप किससे खेलते हो और डाल देना। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। ये वीडियो मैंने शॉर्ट में बनाया, एक दूसरा एक वीडियो है जो मैंने लॉन्ग फॉर्मेट में बनाया हुआ है, तो वो देखना चाहते हो तो वो भी देख सकते हो। शॉर्ट फॉर्मेट वाला शॉर्ट फॉर्मेट में बनाया हुआ है, ये भी देख लेना। आप लोग उसमें क्या लिखने वाले हो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना, एंड बाकी ओपिनियन बताना मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में। तब तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मैं चलता हूँ, दुआ में याद रखना। जय हनुमान।